नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Study Glows पर। हम लोग जब किसी Addiction के अंदर फंस जाते हैं तो ये चीज़ डिसाइड नहीं कर पाते कि हमको doctor को कब दिखाना है और therapist को कब दिखाना है। हम लोग ये डिफ्रेंशिएट भी नहीं कर पाते हैं कि वाकई में इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन doctor के पास में है या फिर therapist के पास में है। आज कुछ सिम्टम्स या फिर कुछ चर्चाएँ जो है वो आज हम लोग करेंगे जिससे, जिसके बेसिस पर आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि आपको doctor के पास जाने की ज़रूरत है या फिर therapist से काम चल जाएगा। चलिए बात करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो ये बात है कि अगर आप किसी Addiction के अंदर हैं तो आपको ये चीज़ एक्सेप्ट करनी पड़ेगी कि आप, आपको Addiction हो चुका है। वैसे तो आपका मन जो है वो मानने के लिए तैयार नहीं होता है कि आपको कोई Addiction लग चुका है, क्योंकि जब आप किसी चीज़ को डिसाइड करते हैं, किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं, तो आपका दो तरफा दिमाग जो है वो उस चीज़ के अंदर इन्वॉल्व होता है। जैसे एक तो आपका अच्छा दिमाग होता है जो चीज़ ये कहता है कि नहीं ठीक बात है यार, हम लोग जो है वो ट्रीटमेंट लेने के लिए जाते हैं। लेकिन दूसरा आपका शैतानी दिमाग जो है वो ये कहता है कि नहीं, मुझे कभी भी Addiction नहीं लग सकता है, मैं तो बहुत मजबूत आदमी हूं और ये Addiction वेडिक्शन क्या होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो दो दिमाग जो है वो आपके जो है ऑलरेडी वर्क कर रहे होते हैं। हम लोग ये चीज़ समझने की कोशिश करते हैं कि अगर आपको Addiction हो चुका है, खासतौर पर पॉर्न Addiction हो चुका है, तो क्या आपको doctor के पास जाने की जरूरत है या काउंसलिंग से भी या therapist से वो ठीक हो सकती है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे किस चीज़ के बारे में। यहां पर एक चीज़ मैं पहले ही क्लेरिफाई कर दूं कि देखिए, doctor अलग एडवाइस करते हैं और therapist जो है वो अलग एडवाइस करते हैं। लेकिन जब आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो पहले आपको ये वाली स्टेज जो है इसको फॉलो करना होता है। therapist वाली जो है जिसको हम लोग कहते हैं काउंसलिंग करना, पहले आपको वो चीज़ फॉलो करनी पड़ती है, उसके बाद में ही आप लोगों को ये डिसाइड करना पड़ता है कि मुझे अब doctor के पास जाना है। लेकिन एक एज ए therapist जो है मैं आप लोगों की थोड़ी सी मदद जो है वो करने के लिए तैयार हूं। आप लोगों को 75 डेज का हार्ड चैलेंज जो है उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा और ये डिसाइड करना पड़ेगा कि अगले 75 दिन तक मैं क्या वो रूल फॉलो कर सकता हूं। ये हार्ड चैलेंज इसीलिए शुरू किया गया है ताकि आप सभी जितने भी लोग हैं वो खुद से चैलेंज लेना सीख सकें। और जब इंसान खुद चैलेंज लेता है तो उसके अंदर उसको करने की will power होनी चाहिए, और जैसे ही will power develop होती है तो वो किसी भी लक्ष्य का पीछा कर सकता है, उसको मात दे सकता है। इसीलिए मैं आप लोगों से ये गुजारिश करना चाहूंगा कि वाकई में आप इस Addiction के अंदर हैं, लेकिन आप लोग मानते थोड़ा ना है, नहीं नहीं हमें तो Addiction ही नहीं है, ये आप लोग कहते हैं। लेकिन वाकई में अगर आप लोग बार-बार में उन वीडियोस को देखते हैं, एडल्ट कंटेंट को सर्च करते हैं, आपका दिमाग वहां पर काम करता है, तो कहीं ना कहीं आपकी साइकोलॉजी जो है वो उस Addiction के अंदर फंसी हुई है। इसीलिए 75 डेज का हार्ड चैलेंज जो है उसको आप लोग एक्सेप्ट कीजिए। अगले 75 दिन तक हमारे साथ में बने रहिए। किस तरीके से जो है वो हम लोग आपको बाहर निकालेंगे इससे, उसके लिए 75 टेक्निक जो है वो आप लोगों के लिए यहाँ पर प्रोवाइड करवाई गई हैं। डेली लाइव सेशंस होते हैं, आप लोगों से बातचीत की जाती है और इससे बाहर निकालने की कोशिश की जाती है। आप लोग चैलेंज कोड को यूज कीजिए जिससे आप लोगों को डिस्काउंटेड प्राइस के अंदर ये course जो है अवेलेबल हो जाएगा। 75 रियल स्टोरीज से आप लोगों को रूबरू करवाया जाता है और डेली एक चैलेंज जो है वो आप लोगों को दिया जाता है। सबसे पहले हम लोग एक बात कर लेते हैं। हम लोग मान लीजिए कि मैं ही हूं, मान लीजिए कि मुझे ये Addiction लग चुका है, मैं सबसे पहले क्या करना चाहूंगा, मैं काउंसलर के पास में जाना चाहूंगा, जिससे बात करके मैं ये चीज डिसाइड कर सकूं कि वाकई में मैं एक Addiction के अंदर हूं। तो वो चीज, वो व्यक्ति जो है मुझे ये समझा देगा कि हाँ आप Addiction के अंदर हैं और आप इस तरीके से जो है इससे बाहर निकल सकते हैं। सबसे पहली बात यह है कि आपके रिलेशनशिप के अंदर प्रॉब्लम जो है वो आना शुरू हो गई हैं। किस तरीके की प्रॉब्लम? आप जब भी बात करते हैं तो हमेशा अपनी ही बात को ऊपर रखते हैं। क्यों रखते हैं? क्योंकि आपके अंदर जो टेम्परामेंट है वो कहीं ना कहीं कम हो चुका है। किसी बात को, यानी कि हाई टेम्परामेंट है, किसी बात को सुन नहीं पा रहे हैं। आपके लिसनिंग पावर जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है। किसी किताब को पढ़ने का डिसाइड करते हैं लेकिन 10 से 15 पेज पढ़ने के बाद उसको बाहर की तरफ जो है वो निकाल देते हैं, मतलब पढ़ नहीं पाते हैं। किसी प्लान को शुरू करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं, लेकिन 10 से 15 दिन बाद वो प्लान कहां और हम कहां, दोनों चीज अलग-अलग हो जाती है। खास तौर पर मान लीजिए कि आप ऑलरेडी जो है वो शादीशुदा हैं, तो भी आपके साथ में बहुत प्रॉब्लम जो है वो आना शुरू हो जाती है। तालमेल नहीं बन पाता, छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा करते हैं और इसके साथ में आप उस Addiction को भी, मतलब आप जो है एडल्ट कंटेंट को भी सर्च कर रहे हैं, तो भी आपके साथ में प्रॉब्लम जो है, प्रॉब्लम की जड़ वो है। आप जिस चीज को प्रॉब्लम मान रहे हैं वो प्रॉब्लम है ही नहीं, इसकी शुरुआत कहीं और से होती है, मतलब उसकी पृष्ठभूमि कहीं और है। तो पहली बात, अगर आपके रिलेशनशिप के अंदर कहीं भी प्रॉब्लम आ रही है, आप ठीक ढंग से उसको मेंटेन नहीं कर पा रहे, तो उसकी जड़ को ढूंढने की जरूरत है। ठीक है, पहली बात तो यह है, तो आपको therapist के पास में जाना चाहिए। A person feel guilty about their pornography use. जब भी आप इसको यूज करते हैं तो आफ्टर यूज, अब आफ्टर यूज आप लोग समझ रहे हैं, जैसे ही इस कंटेंट को यूज करते हैं उसके बाद में आप अपने आप के अंदर गिल्ट फील करना शुरू कर देते हैं। अगर वाकई में आप लोग भी ये फील करते हैं तो आपको जरूर जो है therapist के पास जाना चाहिए, काउंसलर के पास में जाना चाहिए, और एज ए काउंसलर जो है वो भी हम लोग की, आप लोगों के लिए काम कर रहे हैं। तो आप जो है अगर गिल्ट फील कर रहे हैं खुद से ही धीरे धीरे, अब इसमें होता क्या है कि इंसान जो है वो धीरे धीरे खुद से ही जो है वो एक नेगेटिव पॉइंट ढूंढना कर, शुरू कर देता है। खुद की जिंदगी के अंदर जो नेगेटिव पॉइंट है उनको वो गिनना शुरू कर देता है। पॉजिटिव पॉइंट की तरफ उसकी नजर जो है वो जाती ही नहीं है कि मेरे अंदर पॉजिटिव क्या है, नहीं, वो इस चीज को देखता ही नहीं है। वो हमेशा नेगेटिव जो पॉइंट है उनको हाईलाइट करके रखता है कि यार मैंने अपने जीवन के अंदर ये नहीं किया, वो नहीं किया, उस समय वो करता तो ये हो जाता। ठीक है, और आप Addiction के साथ में ये सभी थॉट्स आपके दिमाग में आ रही हैं, तो कहीं ना कहीं आप लोगों को therapist जो है, काउंसलर, उसकी जरूरत है। अब इसको जनरलाइज वे के अंदर नहीं लेना है, क्योंकि ये सब चीजें जो है वो आपके कंसंट्रेशन और फोकस को इंपैक्ट करती हैं और आपको पता नहीं लगता, क्योंकि ये Addiction है। कोई जनरलाइज वे तो नहीं है कि ठीक यार कोई बात नहीं, कोई साल में एक बार हो गया, महीने में एक बार हो गया, ऐसा कुछ तो नहीं है। आप उस Addiction के अंदर हैं, इसलिए आपको जो है वो जल्द से जल्द इस चीज को समझने की जरूरत है। तो ये एक पॉइंट है कि अगर आपको गिल्ट फील होता है तो आपको जल्द जो है वो किसके पास में जाना चाहिए, काउंसलर के पास में जाना चाहिए।
A person want to cut down on their pornography use, मतलब वो चाहता है कि मैं इस कंटेंट को कट कर दूं, लेकिन वो अनेबल होता है। अगले दिन, दो दिन बाद, तीन दिन बाद वापस से उससे कनेक्ट हो जाता है। अगर आप भी इस समस्या से जूझ रहे हैं तो वाकई में आपको पहले therapist की जरूरत है। इस स्टेज तक आपको therapist की जरूरत है, अभी तक doctor की जरूरत नहीं है। doctor की जरूरत कब पड़ेगी अभी मैं बताने वाला हूं। तो यहां तक आपकी काउंसलिंग जो है उससे आप लोगों को राइट ट्रैक पर लाया जा सकता है। अगर वाकई में आप लोग चाहते हैं कि मैं उससे क्विट हो जाऊं, लेकिन चाहकर भी आप उससे बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, तो आपको एक सपोर्ट सिस्टम की जरूरत है। आपको जरूरत है कुछ ऐसे लोगों की जो कि आपको इससे बाहर निकाल सके। मैं आपको, अब आप लोग सोच रहे होंगे, आपका शैतानी दिमाग काम कर रहा होगा कि सर जो है वो कोर्स के लिए इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। बिल्कुल भी नहीं है, कोर्स कोई बड़ी रकम नहीं है। सोचकर देखिए कि थ्री फिफ्टी रुपीज़, फाइव हंड्रेड रुपीज़ इसके अंदर क्या हो जाएगा, लेकिन आपकी काउंसलिंग या फिर आपको उस Addiction से बाहर निकालने के लिए अगले पचहत्तर दिन तक, सेवेंटी फाइव डेज, तीन महीने आप लोगों के साथ में बने हुए हैं। तो कोई साथ में तो खड़ा है, सपोर्ट सिस्टम है तो सही, अगर ना हो लेकिन साथ में खड़े हैं ना, तो आप लोग अगर ये फील करते हैं तो आप लोगों को जरूर जो है therapist के पास में जाना चाहिए, काउंसलर के पास में जाना चाहिए। कुछ पॉइंट ऐसे हैं, मैंने यहां से कुछ पॉइंट हटा भी दिए हैं जिनके बारे में जिक्र करूंगा। इन कंडीशंस में आप लोगों को doctor के पास जरूर जाना चाहिए, फिर therapist काम नहीं कर पाएगा। पहली बात, they experience symptoms of anxiety, depression के अंदर आप लोग आ चुके हैं, इंसोमिया आप लोगों को हो चुका है और मेंटल हेल्थ आपकी जो है वो कंडीशंस खराब हो चुकी है। अगर मेंटल हेल्थ कहीं ना कहीं इफेक्ट कर रही है, रेगुलर इफेक्ट कर रही हैं, बार बार रिपीटेटिव अगर आप लोगों के अंदर आ रहा है तो आपको जरूर doctor के पास भी जाना चाहिए, क्योंकि वो एक मेंटल हेल्थ की बात है। इसलिए आपको उस स्टेज पर किसके पास में जाना चाहिए, doctor के पास में जाना चाहिए। फिर आपके लिए जो है वो बेसिकली आपके लिए या फिर आपके पार्टनर के लिए ये चीज जो है वो क्या हो जाए, पेनफुल हो जाए, तो उस समय आपको किसके पास में जाना चाहिए, doctor के पास में जाना चाहिए। देखिए हम लोग जो है, अब मैं शब्द को इसलिए नहीं बोल रहा हूं, कारण क्या है कि जब अगर मैं बोलूंगा तो यूट्यूब की तरफ से वहां पर फिर बीप आना शुरू हो जाएगी, है ना, तो कहीं ना कहीं जो है उस पर रेस्ट्रिक्शन आना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। तो बेसिकली बिकम्स जो है वो पेनफुल होना हो जाता है, तो इस कंडीशन में आपको doctor के पास जाना चाहिए। The experience और हैव एक्सपीरियंस अदर एडिक्शंस, मतलब मान लीजिए कि अगर आपने अभी कोई एक्सपीरियंस आपका Addiction का है या पहले कोई हो चुका है Addiction आपको, या दो दो Addiction एक साथ चल रहे हैं, हो सकता है कि किसी को जो है वो ड्रिंक करने का हो और साथ में पॉर्न का भी उसको Addiction लग जाए, तो फिर ये दो Addiction वो सफर कर रहा है, doctor के पास जरूर जाना चाहिए, वाकई में कंसल्ट करना चाहिए कि इसकी रेमेडी क्या है, मैं कौन सी मेडिसिन जो है वो ले सकता हूं। तो ये वो स्टेज है। और ख़ास तौर पर जितने भी, जितने भी लोगों की शादीशुदा जिंदगी है वो कहीं ना कहीं खराब होने लगती है, तो आपको doctor से इस चीज़ के बारे में कंसल्ट जरूर करना चाहिए। लेकिन इंडियन Society के अंदर इन प्रॉब्लम्स के ऊपर हम लोग ध्यान नहीं देते हैं, मेंटल जो हेल्थ होती है इसके ऊपर जो है हम लोग गौर नहीं करते। तो ये एक सिग्नल है आप लोगों के लिए कि आपको doctor के पास जो है वो जाना चाहिए। लेकिन अगर वाकई में काउंसलिंग से ठीक हो सकता है तो एक मौका जो है वो Study Glows को जरूर दीजिएगा, क्योंकि ये चैलेंज आप लोगों को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। देखिए, अगर दुनिया जीतनी है तो चैलेंज जो है खुद से लेना पड़ेगा, और सफलता जो है वो हमेशा आपका बलिदान और त्याग मांगती है, तब जाकर आपको वो सक्सेस मिलती है। आप कितना डिवोट हैं उसके लिए। अगर आपने कोई चीज टारगेट कर रखी है कि मुझे 2024 में ये चीज हासिल करनी है, तो कहीं ना कहीं आप लोगों को इस Addiction से बाहर निकलना पड़ेगा, जो कि आपके दिमाग के कंसंट्रेशन को, आपके माइंड का कंसंट्रेशन फोकस को धीरे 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 जो है वो दीमक की तरह खा रही है। तो 75 डेज का चैलेंज जो है आप लोग एक्सेप्ट कीजिए। 75 चैलेंजेस आप लोग को दिए जाएंगे, 75 टेक्निक्स आप लोग को बताई जाएंगी विथ रियल स्टोरी से कनेक्ट करके, ताकि आप लोग उस स्टोरी का सहारा लेकर भी उससे बाहर निकल सके। ठीक है, तो चलिए आप लोग, आप लोगों से मुलाकात जो है वो इस लाइव सेशन के अंदर होगी। यहां पर जो है वो आप लोगों से मुलाकात होगी। आप लोगों को चैलेंज कोड यूज कर लेना है। दीपक इंदौरा ऑफिशियल इस टेलीग्राम चैनल पर आप लोग ज्वाइन हो जाइए। खास तौर पर जिन्होंने course ज्वाइन किया है उनके लिए एक अलग से भी टेलीग्राम चैनल बनाया गया है ताकि उनको अच्छे से गाइडेंस जो है वो मिल सके। मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय हिंद।